ध्यान रखने योग्य बहुत ज़रूरी बातें। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को पूरा ही सुनें। नंबर वन, इडली डोसे के बैटर बचने पर उसमें खाने का पान डाल दें, इससे बैटर ज़्यादा खट्टे नहीं होंगे। नंबर टू, सब्जी या फलों को चार से पाँच घंटा पहले काट कर ना रखें, इससे सब्जी या फलों से पोषक तत्व जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। फ्रेंड्स, सब्जी को कभी भी चार से पाँच घंटे पहले नहीं काट के रखना चाहिए। सब्जी को जितना हो सके साथ के साथ ही काटें ताकि उसके पोषक तत्व जो हैं उसमें बने रहें। नंबर थ्री, तंदूरी रोटी बनाते वक्त आटे में थोड़ा सा दही डालें और हल्का गर्म पानी से आटा गूँथें, इससे तंदूरी रोटी मुलायम और कुरकुरी बनती है। नंबर फोर, दारू, चाय, कोल्ड ड्रिंक ज़्यादा पीने से हृदय रोग होने की संभावना अधिक हो जाती है। सो फ्रेंड, जितना हो सके दारू, चाय, कोल्ड ड्रिंक इनका ज़्यादा सेवन ना करें, क्योंकि इससे आपके हृदय में बहुत ज़्यादा रोग होने की संभावना हो सकती है। नंबर एट, ज़्यादा पके हुए टमाटर को रात भर नमक वाले पानी में डालकर रखने से टमाटर कड़क हो जाते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, ज़्यादा पकने पर टमाटर थोड़ा ढीला हो जाता है, तो आप उसको थोड़ा सा टाइट करने के लिए नमक वाले पानी में भर के नमक वाले पानी में डाल दीजिए, टमाटर टाइट हो जाएगा। नंबर सिक्स, यदि घर में टमाटर ना हो तो सब्जी में टमाटो केचप या टमाटो सॉस भी डाल सकते हैं। नंबर सेवन, अंडे को उबालते समय अंडे में थोड़ा सा नमक या सिरका ज़रूर डालें, इससे अंडे जल्दी उबल जाते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप अंडे उबाल रहे हैं तो अंडे में या तो आ, नमक या फिर सिरका डाल सकते हैं, इससे आपके जो अंडे हैं वो जल्दी से उबल जाएंगे। नंबर एट, घी में थोड़ा सा अजवाइन डालकर गर्म करने से घी में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाती है। आप घी में थोड़ा सा अजवाइन डाल दें, जो इनको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है उसको कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी। नंबर नाइन, सब्जी की ग्रेवी गाढ़ी बनाने के लिए प्याज भूनते वक्त इसमें एक चम्मच बेसन डालकर भूनें, इससे सब्जी की ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। नंबर टेन, नूडल्स को उबालते समय पानी में थोड़ा सा नमक और तेल मिलाएं और उबालने के बाद छलनी से छानकर ठंडे पानी से धोने से नूडल्स आपस में चिपकेंगे नहीं और खिले-खिले दिखाई देंगे। सो फ्रेंड्स, आपको ये टिप्स पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही सुनें तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। नंबर इलेवन, तेज़ पत्ता और थोड़ा सा नमक पानी में डालकर उबाल लें। इसे उन जगह पर स्प्रे कर दें जहां चींटियां नज़र आ रही हैं। नंबर ट्वेल्व, यदि आप थोड़े कम पके अमरूद के अमरूद को बीच में से काट कर उस पर नमक लगाकर आग में पकाकर खाते हैं तो इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। आप अमरूद को बीच में से काट कर उसमें नमक लगाकर उसे आग में पका लीजिए, आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो इसके खाने से ठीक हो जाएगी। नंबर थर्टीन, बार बार उल्टी होने पर बर्फ़ चूसने से उल्टी होना बंद हो जाती है। हैजा की उल्टियों में भी यह प्रयोग लाभदायक है।
नंबर फोर्टीन, एक गिलास अंगूर के जूस में दो चम्मच शहद मिलाकर पीने से खून की कमी दूर होती है। सो फ्रेंड्स, एक गिलास अंगूर के जूस में आप दो चम्मच शहद मिलाकर पी लीजिए, इससे खून की जो कमी है वो पूरी हो जाती है। नंबर फिफ्टीन, नींबू विटामिन सी से भरपूर होता है। पानी में नींबू का रस मिलाकर पिए या फिर सलाद में निचोड़ कर खाएँ। ऐसा करने से यह हमारे शरीर की गंदगी को साफ कर देता है। फ्रेंड्स, नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, आप इसका सेवन करें, यह आपके शरीर की गंदगी को साफ कर देता है। नंबर सिक्सटीन, बादाम, सौंफ और मिश्री को समान मात्रा में पीस लें। रोज़ रात को और दोपहर में खाना खाने के बाद इसका सेवन करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है। नंबर सेवनटीन, यदि खाना बनाते वक्त सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाए तो सब्जी में थोड़ा सा क्रीम या दूध डाल दें, इससे सब्जी में नमक की जो मात्रा है वो कम हो जाएगी। जो सब्जी में ज़्यादा नमक हो जाता है तो आप उसमें दूध या क्रीम डाल सकते हैं, इससे सब्जी में जो नमक ज़्यादा हो गया है उसकी जो मात्रा है वो कम हो जाएगी। नंबर एटीन, प्याज की प्यूरी बनाते समय थोड़ा सा पिसा हुआ पनीर मिला दें, इससे इसका स्वाद बढ़ जाएगा। नंबर नाइनटीन, दाल मोठ बनाने के लिए दाल भिगोते समय एक कप दूध मिला दें, दाल फूली और एवं खस्ता बनेगी। जब भी आप दाल मोठ बना रहे हैं तो उसको भिगोते समय उसमें एक कप दूध मिला दें, इससे आपकी दाल फूली हुई और एकदम खस्ता बनेगी। नंबर ट्वेंटी, बारिश के दिनों में दालों और चावल में बहुत जल्दी घुन लग जाता है, इसके लिए आप इसमें तेज़पत्ता और खड़ी हल्दी डालकर रखेंगे तो कीड़े नहीं लगेंगे। फ्रेंड्स, बारिश के दिनों में ज़्यादातर चावल या फिर दालों में घुन लगने की समस्या होती है, इसलिए आप उसमें तेज़पत्ता और खड़ी हल्दी डालकर रख दें, इससे दालों या चावलों में कीड़े नहीं लगेंगे। नंबर ट्वेंटी वन, बादाम का छिलका अगर आसानी से नहीं उतरता है तो उसे गर्म पानी में एक घंटे के लिए भिगो कर रख दें, छिलका तुरंत निकल जाएगा। नंबर ट्वेंटी टू, बेसन के लड्डू बनाते समय यदि उसमें थोड़ा सा मूंग दाल का आटा मिला देंगे तो लड्डू और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होंगे। तो बेसन के लड्डू बनाते समय उसमें थोड़ा सा मूंग दाल का आटा भी मिला दें, इससे आपके लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। नंबर ट्वेंटी थ्री, बारिश में अक्सर नमक में नमी आ जाती है, इससे बचने के लिए नमक में कुछ दाने चावलों के डाल दें, इससे नमक में सीलन नहीं आएगी। बारिश के दिनों में फ्रेंड्स अक्सर नमक हो या बिस्किट हो, ऐसी चीज़ों में सीलन आ जाती है तो उस डब्बे में आप चावल डाल दें। चावल डालने से चावल उसको सीलन को सोख लेते हैं और आपके बिस्किट हो या फिर आपका नमक हो वो सीलता नहीं है। नंबर ट्वेंटी फोर, अगर फ्रिज में बदबू आ रही है तो एक नींबू लें और उसे बीच में से काट कर फ्रिज में अलग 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 ऊपर नीचे रख दें, बदबू गायब हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी फाइव, किचन में चींटियाँ दिखाई दें तो चींटियों वाली जगह पर थोड़ा सा आटा छिड़क दें, इससे चींटियाँ चली जाएंगी। नंबर ट्वेंटी सिक्स, सब्जी में मिर्च अधिक हो जाए या सब्जी तीखी हो जाए तो उसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें, इससे सब्जी का तीखापन चला जाएगा।
फ्रेंड्स, आपकी सब्ज़ी में मिर्च तेज़ हो गई है तो आप उसमें मतलब थोड़ी सी चीनी डाल दें तो उससे आपकी सब्ज़ी का जो तीखापन है वो कम हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी सेवन, दही जमाते समय दूध यदि दूध में छोटा टुकड़ा नारियल का मिला दिया जाए तो दही बढ़िया जमता है और दो तीन दिन तक फ्रेश रहता है। नंबर ट्वेंटी एट, अचार को ख़राब होने से बचाने के लिए लकड़ी के चम्मच का इस्तेमाल करें। ध्यान रखें, चम्मच गीला नहीं होना चाहिए। अचार निकालने के लिए हमेशा सूखा चम्मच का इस्तेमाल करें। तो अचार जब भी आप निकाल रहे हैं तो लकड़ी के चम्मच का इस्तेमाल करें और ध्यान रखें कि चम्मच कोई भी हो वो गीला नहीं होना चाहिए। नंबर ट्वेंटी नाइन, ठंडा पानी लेकर उसमें नींबू डालें और नमक डालें। इसके बाद कटे हुए टुकड़ों को इस पानी में डालकर निकालें, इससे आपके सेब के टुकड़े काले नहीं पड़ेंगे। फ्रेंड्स, ठंडा पानी में आप नींबू डालिए, नमक डालिए और आप उसमें कटे हुए सेब के टुकड़े डाल दीजिए। इससे जो आपके सेब हैं वो काले पड़ जाते हैं, वो काले नहीं पड़ेंगे। नंबर थर्टी, चटनी बनाते वक्त उसमें एक चम्मच दही डाल दें, इससे चटनी का रंग नहीं बदलेगा। नंबर थर्टी वन, फ्रिज को कभी भी खाली नहीं चलाना चाहिए, इससे इसके ख़राब होने का खतरा रहता है। अगर कुछ ना हो तो उसमें पानी की ही बोतलें रख दें। नंबर थर्टी टू, रोज़ मौसमी का जूस पीने से रक्त संचार सही ढंग से होता है। मौसमी का जूस इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, जिससे शरीर को बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है। फ्रेंड्स, हमें हर रोज़ मौसमी का जूस पीना चाहिए। यह हमारे रक्त संचार को ढंग से आ, करता है। मौसमी का जूस हमारी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है और यह हमें बीमारियों से लड़ने के भी ताकत देता है। नंबर थर्टी थ्री, यदि आप थोड़े कम पके अमरूद को बीच में से काट कर उस पर नमक लगाकर आग में पकाकर खाते हैं तो इससे पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। नंबर थर्टी फोर, तेज़ पत्ता और थोड़ा सा नमक पानी में डालकर उबाल लें। इसे उन जगहों पर स्प्रे कर दें जहां चींटियां नज़र आ रही हों। नंबर थर्टी फाइव, गरम तिल के तेल में काली मिर्च डालकर बाद में उस तेल को गठिया वाली जगह पर मालिश करने से दर्द में आराम मिलता है। फ्रेंड्स, जिनको गठिया का दर्द होता है वो गरम तेल में, गरम तिल के तेल में काली मिर्च डालकर रख लें। तेल को गठिया वाली जहाँ पर आपको लग रही है गठिया की समस्या है वहाँ पर इससे मालिश करें, आपके दर्द में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, आज आपको ये थर्टी फाइव बहुत ध्यान रखने योग्य कुकिंग एंड किचन टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। यदि टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक ही थी।